दोस्तों आप सभी का स्वागता करेंट अफिर्स फंडा के यूटूप चैनल पर आपको यहापर बता दूँ कि अगर आप बैंकिंग के इंप्लॉई हैं या फिर आप एक्जामनेशन की तयारी भी कर रहे हैं तो करेंट अफिर्स पॉइंट आपको बता दूँ कि यह लॉक्डाउन के बाद काफी सारे बैंकों में मेजर चेंजिस देखने को मिलेंगे और जो बैंकिंग के जो कामकाज हैं इसमें काफी बदलाओ आने वाले टाइम पर आएंगे आईबिय ने अपनी गाइडलाइन जारी करके आप सभी को कुछ चीज़े इनफॉर्म की हैं तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि जो इंडियन बैंक एस्सोसेशन है यह दोस्तों एक तरीके की रेप्रेसेंटेटिव बॉड़ी है जो की बारत के अंदर जो बैंकिंग ऑप्रेशन होते हैं इन सभी को यह हैंडल करती है तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि इन्होंने कहा है कि आफ्टर लॉक्डाउन फ्यू चेंजिस बिल बैंक आईबिय की गाइडलाइन आई है और जो नए नियम है वो आपको समझने चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखे तो यहाँ पर पोस्ट लॉक्डाउन एड्वाइजरी जो है बैंक ले जारी की गए है तो इसमें क्या बताया गया है कि जो इंडियन बैंक एस्सेशन है इसने इंस्ट्रक्शन दिया है बैंक को फुली ओपिन इन ग्रीन जोन एरिया आफ्टर दे लॉक्डाउन वर्ड हैस इसूड़ अनुमबर ओफ गैडलाइन इन ब्यू आफ कोरोना पैंडवेक मतलब इन्होंने ये भी कहा है कि भाई जो ग्रीन जोन एरियाज हैं यहाँ पर फुली फंक्शनल तरीके से बैंक ऑपरेट करेंगे लेकिन जो कोरोना वायरस है इसके कारण हम कुछ अपनी गैडलाइन जारी कर रहे हैं उनको आपको फॉलो करना होगा और ये निर्देश आपको मानना पड़ेगा तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी साखहों में इस तरीके का नोटिफिकेशन सर्कुलर जारी कर दिया है और बाकी ब्रांचेस भी आने वाले टाइम पर इसके उपर आमर करके इसको जारी कर देंगी एक चीज आपके लिए और बता दूँ कि जो IB है Indian Bank Association ये दोस्तो कब existence में आया था ये आया था दोस्तो 26 September 1946 तब से चला रहा है तो जितने भी बैंक में बड़े मुद्दे होते हैं वो सारे के सारे इसी organization के द्वारा जो है सुल जाये जाते हैं यहाँ पर आपको ये भी समझना पड़ेगा कि पहले finance audit केवल होता था लेकिन अब एक तरीके से COVID-19 की बज़़ा से COVID-19 audit भी दोस्तो हमें देखने को मिलेगा तो इसका मतना भी है कि finance audit के साथ साथ में COVID-19 ये audit देने का भी एक फर्मान जो है आपको दे दिया गया है अब इसमें basically क्या होगा कि जो भी bank हैं वो सुरक्षा कारणों से किस-किस तरीके से तयार हैं क्या वो COVID-19 के measures का पालन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं इसके लिए एक 4 सदस्ये 4 senior officials का एक panel एक team बनाई जाएगी वो इन सारी चीज़ों को monitor करेगी एक चीज जिन्होंने और भी कहा है कि पहले आपको पता है कि fingerprint से आपका login होता था bank में attendance का तो इस process को अभी के लिए बंद कर दिया गया है और जो भी आपके पास जो आपका touchless प्रिक्राग है जो RFID टेग है इस से आपके attendance दर्ज हो जाएगी ठीक है तो जैसे आप देखते हैं यह कि metro card के थुरू आप अंदर entry कर ले जाते हैं तो बहाँ पर भी RFID टेग के थुरू ही gate open automatically close होते हैं तो बहाँ पर भी वो चीज monitor होती है और दूसरा हम देख सकते हैं कि हम कभी mall बगरा में जाते हैं तो हमने कोई कपड़ा कोई t-shirt कोई paint होती हैं तो इसमें क्या है कि contact का कोई scene नहीं होगा ओके और इसमें क्या होगा कि पूरी तरीके से RFID टेग के थुरू जब आपके entry होगी तो यहां पर जो touchless process है इसको पूरी तरीके से प्रदानता दी जा रही है मतलब कि आपको इन सब चीजों का ध्यान देना है coronavirus की हमें देखने को मिल सकता है क्योंकि दोस्तों यह जो coronavirus है यह इतनी आसानी से जल्दी जाने बाला नहीं है इसमें थोड़ा सा time लगेगा तो यह चीज बहुत अच्छी तरीके से आप इसको समझ सकते हैं इन्हों ने यह भी का है कि जो cash transaction है यह तो आपके branch में ही होंगे लेक इनके द्वारा इसको किया जाएगा और यूपी bank employee जो union minister है इन्होंने रजनीस गुपता इन्होंने कहा है कि the guidelines are good working practice it will be a big challenge मतलब इनका हमें पालन करना ठीक है वो काफी challenges बरा रहने वाला है और मैं आपको सारी guidelines अभी बताऊंगा last में और जो अनिल कुमान मिस्रा general secretary है पं द्वारा का खत्रा लंबे समय तक चलने वाला है तो इसके लिए banking staff की सुरक्षा वो हमारे लिए primary है और इसका हमें पूरी तरीके से प्रवंद करना पड़ेगा तो यही सारी चीजों के चलते जो work from home जैसी facilities आपको आने वाले time पर provide कराई जाएंगी तो दोस्तों जो IBA के recommendation पर जो rule है वो मैं आपको यहां पर बताना चाहूँगा इन्होंने काई कि avoid meetings मतलब जो अभी corporate meetings वगरा है इनको पूरी तरीके से avoid कर दिया जाए और यह भी का गया कि एक दूसरे के cabin में नहीं जाएंगे employee मतलब जैसे कोई बड़ी branch है head office की रवांचा माहा काफी सारे employee फिर है का गया कि सामोहिक lunch पर रोक है ठीक है जो get together lunch होता है इसमें रोक लगा दी गई है तो अब ऐसा नहीं हो पाएगा कि यार तो अपनी मटर पनीर की सबजी मुझे दे दे और मेरे टमाटर आलू ले लो तो मतलब ऐसा नहीं हो पाएगा sharing करके खाना खाना अभी यह भी अभी बंद रहेंगी यह आने वाले दिनों में open नहीं होगी तो आपको lunch अपना खुछ से ही लेकर आना होगा और किसी भी person की screening जो screening entry होगी ठीक है वो without screening नहीं होगी तो यह चीज यहाँ पर बताई गई कि पहले screening होगी तो वही thermal scanner something है कि जिससे temperature control बगरा पता लेग transport को बिल्कुल भी use नहीं करेंगे आने वाले दिनों के लिए यह का गया है अभी तो बैसे भी सब कुछ बंद चल ला है लेकिन यह का गया है कि आप कोसिस करके अपने वाइक अपने vehicle से आए तो ज्यादा यह फाइदे मन रहेगा और gate पर ही काफी तरीके से sanitation के process बनाए गय है कि जो भी आप देखते हैं कि bank का कमकाज है तो manual form बगरा इनके लेंदेन पर जो है मना किया गया है कि आप इनको avoid करें जहां तक process हो जहां तक possible हो तो आपको पताए कि जो चेक हो गया ठीक है तो यह तो without जो है नहीं हो पाएगा इसके लिए तो हमें manual form की ज़रत पढ़ती ही है लेकिन कुछ और भी है जैसे काते खुलने का form है और भी ओजनों के form है तो इनके लिए जो है यह का गया है कि आप e copy के उपर भी पूरी तरीके से focus करें वो परसन जो है वो अपना internet के तुरु फॉर्म बगरा फिल करके आपको भेज दे वो जादा best है तो यह सारी guidelines जा health workers हमारी society के लिए काफी बड़ा काम कर रहे है या फिर police हो गई या फिर और भी जो staff हो गया उसके अलाबा जो banking services है ये भी अपने आप में बहुत जादा बड़ा काम ये भी कर रहे है ओके आपको बताए कि कोई भी government की scheme होती है कि अगर किसी के खाते में 500,000 रुपे जो भी आए तो इनको लेने के लिए person तो bank जाएगा और bank में भी आपको बताए कितनी जादा भीड़ लगती है इन सब चीजों को manage करना एक staff बैसे भी limited काम कर रहा है तो कई हद तक जो है इनका कारवी काफी सरानी है और मैं इन सभी को salute करता हूँ प्रेस करता हूँ जो भी banking community है throughout the India तो आप लोग भी ध्यान रखें अपना पूरी तरीके से जो है अलर्ट रहें जो भी guidelines आपके लिए दी गई है इनका पालन पूरी तरीके से करें क्योंकि कही ना कहीं पर दोस्तों ये हमारे और आपके अच्छाई के लिए ये सारे guidelines जारी किये गए तो मिलेंगे हम लोग अगली वीडियो में ये एक informative वीडियो थी चाहें आप banking के employee हो या फिर आप examination की तयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पर आपको कुछ चीजे हैं पर दोस्तों पता चली होंगे so thank you इस वीडियो को share जरू करें अपने दोस्तों के बीच में और अगली वीडियो में फिर मिलेंगे have a good day to all of you once again